हेलो एंड नमस्कार एवरीवन, मेरा नाम है दीपाली कौल। मेरे चैनल imraamaa Tarot पे आने के लिए थैंक यू सो मच। आप में जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं, पहली बार मेरी रीडिंग्स चेकआउट कर रहे हैं, वेलकम। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइज। अब देखिए, ये एक जनरल रीडिंग है for the next 10 days starting from twenty sixth of Feb to fifth of March. इस रीडिंग में हम देखेंगे कि virgo के लिए career related and money related क्या मैसेजेस हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। यूनिवर्स प्लीज बताइए virgo के लिए करियर रिलेटेड मैसेजेस क्या हैं for the next 10 days, twenty six Feb to fifth March, career related messages for Virgo. Okay universe please बताइए मनी रिलेटेड क्या मैसेजेस हैं for the next 10 days for Virgo, twenty six Feb to fifth March, money related messages for Virgo. Hmm, okay. <laughs> Um, देखिए virgo, हमारे पास जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके करियर पर्सपेक्टिव से। uh, मुझे ऐसा लग रहा है अपने करियर में ना आपको थोड़ा सा ध्यान uh, रखना पड़ेगा। कोई ऐसा इंसान हो सकता है जो कि आपको झूठ सच कर रहा हो, आपको धोखा दे सकता है, आपको uh, हराने की कोशिश कर सकता है, आपसे आगे निकलना चाहता है वो, uh, या फिर आप आगे निकल रहे हैं तो उनसे वो बर्दाश्त नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ हो सकता है। आपके जान पहचान के इंसान हो सकते हैं, आपके दोस्त हो सकते हैं। अ, मुझे कॉन्फ्लिक्टिंग वाइब्स आ रही हैं। मुझे ये भी लग रहा है कि आप में से कई लोग ऐसे प्रोफेशन में हैं, ऐसे काम में हैं जो कि आपको पसंद नहीं है। आपका दिमाग कहीं और है, आपका मन कहीं और है। अ, मतलब आपको करना कुछ और है क्योंकि आपका मन कहीं और है, बट लाइक आप कर कुछ रहे हैं, किसी और प्रोफेशन में हैं, बट आपको करने का कुछ और मन है। ऐसा कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग वाइब्स आ रही हैं। आर्ग्यूमेंट्स हो सकती हैं आपके काम में नेक्स्ट 10 डेज में, अपने कलीग से, अपने बॉस से कुछ uh, झगड़ा हो सकता है। मुझे ऐसा लग रहा है कोई आपको बहुत बुली करता है, आपको तंग करता है या तंग कर रहा है, करता दिख रहा है नेक्स्ट 10 डेज में, धोखा देता दिख रहा है नेक्स्ट 10 डेज में, वैसी कोई मुझे वाइब आ रही है। अब देखिए पैसे से रिलेटेड हमारे पास है फोर ऑफ कप्स, पाइसेस या कैंसर या स्कॉर्पियो इंपॉर्टेंट हो सकता है। डे ड्रीमिंग, मुझे ऐसा लग रहा है पैसे आ बाद में रहे हैं, आप उनके बारे में सपने पहले देख रहे हैं कि जब पैसा आएगा तो मैं क्या करूंगा, ठीक है। तो आ, मेरे ख्याल से आपके पास उतना ठोस पैसा आया नहीं है, बट उसको लेकर सपने सजाने वाली जो एक्टिविटी है ना, जो कि वर्गोस की फेवरेट होती है, आई थिंक वो ज्यादा है। तो आप रियलिटी में नहीं जी रहे हैं कि जिस तरीके के आपके सपने हैं उसके लिए जितना पैसा चाहिए और उस पैसे के लिए जितनी मेहनत करनी है वो करें आप। रियलिटी में रह के मेहनत नहीं कर रहे हैं आप, बट आप उस पैसे के बारे में एंड उस पैसे से रिलेटेड जो आगे चीजें चाहिए आपको उस बारे में सपने जरूर देख रहे हैं। तो मुझे यहाँ पे थोड़ी सी सुस्ती दिख रही है। अ, पैसे चाहिए आपको बहुत, बट उसके लिए मेहनत, एफर्ट्स, एक्शन, काम लेते नहीं दिख रहे, अ, काम करते नहीं दिख रहे हैं आप, एक्शन लेते नहीं दिख रहे हैं। अ, सुस्ती है एंड लिथार्जी है एंड, um, प्रेजेंट में नहीं जीना। जो पैसा आया नहीं है बट चाहिए उसको लेकर बस सोचते रहना, तो थोड़ी वैसी वाइब है। यूनिवर्स प्लीज बताइए virgo को लेकर क्या मैसेजेस हैं next ten days, career, health, wealth, money, finance, Virgo, career, okay. Younger woman, dealings और relationship with a younger woman. कोई, um, uh, फीमेल हो सकती हैं जो, जो कि आपसे यंग हैं, आपकी बॉस भी हो सकती हैं, आपकी सिस्टर हो सकती हैं, अ, आपके कोई फ्रेंड हो सकती हैं, आपके कॉलीग हो सकते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अ, हो सकता है ये जो आपको बिट्रेयल और बुलिंग और कॉन्फ्लिक्ट और झगड़े वाली जो झूठ सच वाली जो वाइब है, ये आपके काम में कोई, अ, ऐसी फीमेल हो जो कि आपको झूठ सच कर रही हो या आपको धोखा दे रही हो। आपको लगता है कि आपकी बहुत अच्छी फ्रेंड है, बट मे बी आपके, अ, सीक्रेट जो है ये बाहर जाके बता रही हो, आपके बॉस को बता रही हो कुछ आपके बारे में बातें, अ, वैसा हो सकता है। थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। अ, ज्यादा सीक्रेट्स अपने किसी से ना शेयर करिएगा, स्पेशली किसी फीमेल से तो मैं आपको बोलूंगी ना ही करिए अभी एटलीस्ट नेक्स्ट टेन डेज के लिए। Universe, um, career, health, wealth, money, Virgo के लिए क्या मैसेजेस हैं next ten days, universe please बताइए। Dagger, fear, worries, tense situations. देखिए थोड़ी सी चिंता का माहौल हो सकता है, थोड़ी सी टेंशन हो सकती है, थोड़ी सी घबराहट हो सकती है। मुझे ऐसा लग रहा है कि, अम, इस चीज की घबराहट हो सकती है कि दूसरा इंसान क्या सोच रहा है आपके बारे में। मे बी आपका काम ऐसा है या काम को लेकर ये जो दूसरा इंसान झूठ सच कर रहा है या धोखा दे रहा है उसको लेकर आपको टेंशन है, अ, या स्ट्रेस का माहौल है कि उसने जो झूठ बोला है आपके बारे में, अ, उसके बाद बाकी लोग क्या सोच रहे हैं, ठीक है। तो वो बाकी लोग आपको लेकर क्या सोचते हैं, उनका आपको लेकर क्या नजरिया है, क्या सोच है, क्या पर्सपेक्टिव है, अ, क्या ओपिनियन है, आपको लेकर वो क्या नजरिया रखते हैं, उस चीज को लेकर शायद, अम, कुछ टेंस सिचुएशन हो सकती है। बट, अ, मुझे ऐसा लग रहा है कोई पीठ पीछे खंजर भोंकने वाली जो चीज होती है ना, वो मुझे लग रहा है कि पीठ पीछे कोई कुछ बात कर रहा है, आपको धोखा दे रहा है।
यूनिवर्स virgo के लिए मैसेज बताइए। Health, okay, clouds, temporary problems. देखिए ये जो भी दिक्कतें हैं ये टेम्पररी है, आ, इनको ज्यादा सोचिएगा मत, ज्यादा तवज्जो मत दीजिएगा, ज्यादा इंपॉर्टेंस मत दीजिएगा, ज्यादा ध्यान मत दीजिएगा। जितना आप टेम्पररी सिचुएशंस, टेम्पररी दिक्कतों को ज्यादा सोचते रहेंगे, ज्यादा ध्यान देंगे, उतना ही वो परमानेंट बनती जाएंगी। क्योंकि देखिए ऐसे ना आप यूनिवर्स को एक एनर्जी देते हैं, वाइब देते हैं, यूनिवर्स को लगता है कि ये दिक्कत तो छोटी थी, बट virgo इस पे इतना क्यों सोच रहा है, इतना क्यों ध्यान दे रहा है, जरूर ये कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज होगी। तो वो उसको और ज्यादा देर के लिए लिंगर ऑन रखते हैं, और ज्यादा देर के लिए प्रेजेंट रखते हैं आपकी जिंदगी में। तो टेम्पररी सिचुएशंस को, टेम्पररी प्रॉब्लम्स को टेम्पररी ही की तरह ही डील करिएगा, ठीक है। तो ये दिक्कतें थोड़े टाइम के लिए होंगी एंड चली जाएंगी, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यूनिवर्स प्लीज बताइए चार्म्स में से क्या मैसेजेस हैं virgo के लिए next ten days. Letter D, letter R, letter G. Group discussion हो सकती है आप लोगों में से किसी uh, कोई ग्रुप डिस्कशन में बैठ रहा है, कोई एक झुंड में आप बैठे हुए हैं, कोई चीज डिस्कस कर रहे हैं, वैसा मुझे लग रहा है। डॉक्टर के पास शायद आप में से कई लोगों की कोई विजिट हो रही है, डॉक्टर के पास कोई जा रहा है। आप में से कई लोग डेप्यूटी जनरल करके कुछ ऐसी डेजिग्नेशन पे या कुछ हैं। आप में से कई लोग शायद रिसर्च डेवलपमेंट टीम से बिलोंग करते हैं, वैसी भी कोई चीज हो सकती है। बट जी डी आर देखिएगा अगर um, किसी का surname, city, country, location, name, initials, university, block कुछ है तो बिल से बाहर निकलने की जरूरत है आपको, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की जरूरत है। जैसे आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे, आप बाहर की दुनिया देखेंगे एंड आपको पता लगेगा आप क्या चीज मिस आउट कर रहे थे। अगर आप बिल में ही घुसे रहेंगे तो सिर्फ बिल ही दिखता रहेगा एंड आपको लगेगा कि अच्छा you know like मैं बाहर क्यों नहीं देख पा रहा हूँ, um, मेरी जिंदगी ही क्यों ऐसी है, you know like limited resources मेरी जिंदगी में ही क्यों है। वो इसलिए है क्योंकि आप कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल रहे हैं। आप में से कई लोग लंबे हो सकते हैं या फिर आपका पार्टनर लंबा हो सकता है, पैसे बहुत ज्यादा हैं बट हल्के हल्के आएंगे, धीरे धीरे आएंगे, पैसे आएंगे बट पेशेंस रखने की जरूरत है, स्पीड से नहीं आ रहे हैं, पेशेंस रखने की जरूरत है, पेशेंस की बहुत जरूरत है, इनफैक्ट काफी ज्यादा जरूरत है। लक, अपॉर्चुनिटीज, फॉर्च्यून है बट अगेन पेशेंस रखने की जरूरत है। लॉयल्टी भी है बट उसके लिए सही लोग चुनिए, सही लोग अपनी जिंदगी में रखेंगे तो लॉयल्टी होगी। हर किसी को पकड़ के अपनी लाइफ में मत ले लीजिए, देखिए, इंतजार करिए, मतलब एक कहते हैं ना, एक आजमाइए उस इंसान को कि ये मेरी जिंदगी में रहने लायक है या नहीं। आप में से कई लोग डॉग लवर्स हो सकते हैं, वो भी चीज हो सकती है। किसी के पास पेट हो या कोई फीड करता हो डॉग्स को, एनिमल एक्टिविस्ट हो सकते हैं आप में से कई लोग। बट यस, मोर और लेस मेरे पास यही मैसेजेस थे यूनिवर्स की तरफ से virgo. अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई, you know the drill, like करिए वीडियो, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल Imraamaa Tarot को और पार्ट बनिए मेरी प्यारी सी Imraamaa फैमिली का। Thank you, bye.